नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारी एक और नई वीडियो में। तो भाई अभी आपके सामने खड़ी है the all new Baleno 2022 का Delta Model, यानी कि भाई बेस से एक ऊपर वाला वेरिएंट। और भाई बेस से एक ऊपर वाले वेरिएंट से आपको इतने शानदार फीचर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं और मैं आपको सारे शानदार फीचर्स भी इसमें चेक भी कराने वाला हूं और भाई उसी के साथ मैं आपको इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम भी चेक कराने वाला हूं। और भाई अगर सबसे पहले बात करते हैं इस कार के फ्रंट लुक की, तो यहाँ पे भाई इसके डिजाइन को काफी ज्यादा स्लीक कर दिया गया है पहली वाली बलेनो से। और भाई मुझे पर्सनली इसका लुक पुरानी वाली बलेनो से ज्यादा बेहतरीन लगता है। आपके लिए कमेंट बॉक्स खाली है, वहां पे आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये वाली बलेनो ज्यादा पसंद आ रही है या फिर ओल्ड वाली ज्यादा अच्छी लगती थी। इस कार के साथ भाई आपको कुछ इस तरह की की प्रोवाइड की जा रही है। ये वही की है जो आपको इसके Sigma Variant पे प्रोवाइड की जा रही थी। भाई अगर आपने अभी तक इस कार के Sigma Variant की वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पर लिंक आ रही है, वहां पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इस कार में आपको हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स प्रोवाइड किए जाते हैं। भाई इसमें आपको एक ही प्रोजेक्टर प्रोवाइड किया जाता है जो कि हाई बीम और लो बीम पे काम करेगा और इनबिल्ट ही आपको इसमें इंडिकेटर भी प्रोवाइड किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पे भाई आपको डीआरएस नहीं प्रोवाइड किए जाते हैं, अगर वो भी मिल जाता तो भाई क्या ही बात थी। और ये है भाई इसकी शानदार सी फ्रंट ग्रिल। ग्रिल के मिड में आपको भाई बड़ा सा सुजुकी का लोगो मिल जाता है। अगर इसका बेस वेरिएंट परचेज करते हैं तो वहां पे भाई आपको ये वाला पार्ट ब्लैक में प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको भाई ये क्रोम में दिया जा रहा है। अगर नीचे की साइड आते हैं तो यहाँ पे आपको फॉग लैम्प इंस्टॉल करने के लिए ऑप्शन दिया गया है, अपने अकॉर्डिंग आप इंस्टॉल करा सकते हैं। और यहाँ पे नीचे भाई ये है इसकी स्पोर्टी सी फ्रंट क्लैडिंग। और इधर साइड में भाई अगर आपकी कभी कार फंस जाती है टो वगैरह करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। अगर भाई बात करते हैं इस कार के डायमेंशंस की, तो यहाँ पे भाई इस कार की लेंथ पुरानी वाली बलेनो से फाइव एम एम कम कर दी गई है। लेकिन भाई जो सबसे अच्छी बात है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी को पहले से ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है, क्योंकि पहले वाली बलेनो की बिल्ड क्वालिटी तो आप लोग जानते ही हैं कैसी थी। अगर भाई इसके व्हील्स की बात करें तो यहाँ पे आपको ब्लैक कलर में स्टील रिम प्रोवाइड किया जा रहा है और ऊपर व्हील कवर लगी हुई है। अगर इसके टायर साइज की बात करें तो इसमें आपको one eighty five sixty five R fifteen size का इसमें आपको टायर दिया जा रहा है। और एक जो सबसे अच्छी बात है भाई कि बेस से एक ऊपर वाले वेरिएंट से ही आपको फेंडर पे इंडिकेटर न देकर के आपको ओ आर वी एम पर इंडिकेटर प्रोवाइड किया जा रहा है और ये इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल ओ आर वी एम है। और डोर हैंडल्स भी आपको बॉडी कलर्ड ही प्रोवाइड किए जा रहे हैं। लेकिन भाई यहाँ पे आपको कोई भी रूफ रेल्स वगैरह नहीं दिया जा रहा है। अगर पिलर्स की बात करें तो यहाँ पे भाई आपको ए बी एंड सी तीनों पिलर आपको ब्लैक में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो चलिए अब चलते हैं इस कार के इंटीरियर की तरफ। डुअल टोन में कुछ ऐसा दिखता है इसका ड्राइवर साइड का डोर पैनल। यहाँ पे आपको फैब्रिक टच दिया गया है और ये भी फैब्रिक टच है, लेकिन ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ये भाई हार्ड प्लास्टिक है, ये फैब्रिक टच नहीं है। ऊपर भी ये हार्ड प्लास्टिक है। इसके एसेंस आपको ब्लैक कलर में ही प्रोवाइड किए जा रहे हैं। नीचे की तरफ आपको ओ आर वी एम्स के कंट्रोल दिए गए हैं और यहाँ पे आपको भाई डोर को लॉक अनलॉक करने के लिए और सारे ही पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। नीचे की साइड आपको एक बॉटल होल्डर और एक फाइल होल्डर प्रोवाइड किया जा रहा है और यहीं पे आपको इसका स्पीकर भी दिया गया है। और लगे हाथ मैं आपको इसके डोर का थर्ड साउंड भी सुना दे रहा हूँ, जिससे भाई थोड़ा बहुत अंदाजा लग जाएगा कि इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है। बाकी तो भाई इसका क्रैश टेस्ट होने के बाद ही कार की असलियत सामने आएगी कि भाई पहले वाली बलेनो की तरह ये भी है या फिर इसके बिल्ड क्वालिटी में कुछ सुधार हुआ है।
डोर्स तो भाई पहले से ज़्यादा हैवी फील हो रहे हैं, लेकिन देखते हैं ये कार कैसा परफॉर्म करती है क्रैश टेस्ट के अंदर। कुछ इस तरह से दिखती है इसकी स्टीयरिंग व्हील, और भाई ये वही स्टीयरिंग व्हील है जो आपको स्विफ्ट में प्रोवाइड की जा रही है अभी तक। पीछे साइड में आपको कॉल रिसीव करने और कट करने के लिए माउंट कंट्रोल्स दिए गए हैं और लेफ्ट साइड में आपको इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम का कंट्रोल दिया गया है। राइट साइड में भाई आपको कुछ भी नहीं प्रोवाइड किया जाता है क्योंकि इसके अंदर आपको क्रूज कंट्रोल नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है। और ये है भाई इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, और बेस मॉडल से ही आपको यही इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर प्रोवाइड किया जा रहा है। इसको मैं ऑन करके भी आपको दिखा दे रहा हूँ। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर आपको लेफ्ट साइड में इसका आरपीएम मीटर दिया गया है और राइट साइड में इसका स्पीडोमीटर दिया गया है। लेफ्ट साइड वाले नॉब से आप इसका ट्रिप ए और ट्रिप बी सेट कर सकते हैं। अगर राइट साइड वाले नॉब की बात करें तो यहाँ से आप इसका fuel range, real time mileage और एवरेज चेक कर सकते हैं। और एमआईडी में ऊपर साइड आपको भाई टाइम एंड टेम्परेचर भी शो होता हुआ दिख जाएगा। और राइट साइड के एसी वेंट के ऊपर ग्लॉसी सिल्वर कलर दिया गया है। और भाई अगर एसी वेंट्स की बात करें तो इसके साइड में आपको कार्बन फाइबर वाला टच दिया गया है। और नीचे के side auto engine start stop technology को ऑन ऑफ करने के लिए स्विच दी गई है। और यहीं पे आपको इसके हेडलाइट के लेवलर भी प्रोवाइड किया जा रहा है। नीचे के साइड में भाई आपको थोड़ा सा की या फिर अपनी वॉलेट रखने के लिए स्पेस दिया गया है और नीचे नॉब दिया गया है फ्यूल गेट ओपन करने और बोनट ओपन करने के लिए। और ये है भाई इसके पैडल्स, और यहाँ पे आपको एक डेड पैडल भी प्रोवाइड किया जा रहा है। और इधर भाई आपको ड्राइवर साइड सनवाइजर में कोई भी वैनिटी मिरर वगैरह नहीं प्रोवाइड किया जाता है। केवल लैम्प के अंदर आपको नॉर्मल हेलोजन बल्ब भी प्रोवाइड की जा रही है। यहाँ पे भाई कोई भी एलईडी बल्ब वगैरह नहीं प्रोवाइड की जा रही है आपको। और यहीं पे भाई इसका माइक भी प्लेस किया गया है। अगर पैसेंजर साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर प्रोवाइड किया जा रहा है, लेकिन भाई यहाँ पे कोई भी लाइट वगैरह नहीं प्रोवाइड की जा रही है आपको। और ये है इसका मैनुअली एडजस्टेबल IRVM। लेकिन भाई काफ़ी अच्छी बात है कि बेस से एक ऊपर वाले वेरिएंट से ही आपको भाई touch screen infotainment system provide किया जा रहा है। मैं इसके स्पीकर्स की क्वालिटी भी आपको चेक करा दे रहा हूँ।
Act like we never got you wasted in the bathroom of your parents' house. When you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings, and now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Finding hard to even picture me. It's my reality, not your reality, no.
ये था भाई इसका एक डिसेंट सा म्यूजिक सिस्टम। यहाँ पे हमने एनसीएस सॉन्ग प्ले किया हुआ है। अगर आप कोई अदर सॉन्ग सुनना चाहते हैं तो भाई हमने इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर रखा है, वहाँ पे जाके आप सुन सकते हैं। वैसे भाई आप लोग इंस्टाग्राम पे भी सपोर्ट जरूर दिखाइएगा, प्लीज़ भाई वहाँ पे हमें फॉलो कर लीजिएगा।
इंफोटेनमेंट सिस्टम के नीचे आपको इसके पार्किंग लाइट के लिए स्विच दी गई है और कुछ ऐसे दिखते हैं इस कार के एसी वेंट्स। और एसी वेंट के नीचे भाई ग्लॉसी सिल्वर फिनिश दी गई है, जो कि कहीं ना कहीं कार के प्रीमियमनेस को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। और इसके बेस वेरिएंट से ही आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी प्रोवाइड किया जा रहा है। और उसी के नीचे भाई आपको 12 वोल्ट का पावर चार्जिंग सॉकेट दिया गया है और राइट साइड में भाई आपको यूएसबी पोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे थोड़ा सा स्पेस दिया गया सामान वगैरह रखने के लिए और यहाँ पे आपको टू कप फोल्डर्स भी प्रोवाइड किया जा रहा है। और कुछ ऐसा दिखता है भाई इसका five speed manual gear knob और ये है इसकी हैंड ब्रेक। और इस कार में भाई छोटी छोटी स्पेस आपको बहुत सारी मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको थोड़ी सी स्पेस दी गई है कॉइन वगैरह रखने के लिए। और ये है भाई इसका ग्लव बॉक्स। बहुत ज़्यादा स्पेस तो आपको यहाँ पे नहीं प्रोवाइड की जा रही है, लेकिन भाई डिसेंट स्पेस आपको यहाँ पे दी गई है। और ग्लव बॉक्स के अंदर आपको लाइट वगैरह भी नहीं प्रोवाइड की जा रही है। कुछ ऐसा दिखता है भाई इसका ओवरऑल डैशबोर्ड। तो चलिए चलते हैं इस कार के रियर साइड की तरफ और देखते हैं हमें क्या स्पेस और क्या क्या फीचर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो भाई डुअल टोन में कुछ ऐसा दिखता है इसका रियर साइड का डोर पैनल। यहाँ पे भी आपको इसके एसेंस ब्लैक कलर में ही प्रोवाइड किए जा रहे हैं और नीचे के साइड आपको पावर विंडो के लिए स्विच दी गई है और यहाँ पे भी भाई फैब्रिक टच का यूज किया गया है। और नीचे के साइड सिंगल बोतल होल्डर दिया गया है और यहीं पे इसका स्पीकर भी प्लेस किया गया है। अगर सीट्स की बात करें तो यहाँ पे भाई आपको फैब्रिक सीट प्रोवाइड की जा रही है और सीट्स की चौड़ाई भी भाई काफ़ी अच्छी है, जिसकी वजह से आपको भाई थाई सपोर्ट वगैरह काफ़ी अच्छा मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे भाई आपको कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है और यहाँ पे आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट भी प्रोवाइड किया जाता है। अब मैं बैठ के इसका लेग स्पेस भी आपको चेक करा दे रहा हूँ। तो भाई अभी आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा लेग स्पेस हमें इस कार में प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर बीच की बात करें तो यहाँ पे भाई आपको थोड़ा सा स्पेस दिया गया है रियर पैसेंजर के लिए और नीचे साइड में आपको 12 वोल्ट का पावर चार्जिंग सॉकेट दिया गया है और रियर साइड में भी आपको केबल लैंप प्रोवाइड की जा रही है। और ये है भाई इसके ग्रैब हैंडल्स। रियर से देखने में कुछ ऐसा लगता है इसका डैशबोर्ड, जो कि भाई काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील हो रहा है। अब बढ़ते हैं भाई इस कार के रियर प्रोफाइल की तरफ। यहाँ पे भाई आपको नॉर्मल एंटीना ही प्रोवाइड किया जा रहा है, कोई भी शार्क फिन एंटीना वगैरह आपको यहाँ पे नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है। और ये है भाई इसका बॉडी कलर्ड स्पॉइलर और स्पॉइलर के मिड में आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प भी दी गई है। यहाँ पे भाई आपको रियर डिफॉगर तो जरूर प्रोवाइड किया जा रहा है, लेकिन भाई आपको यहाँ पे रियर वाइपर नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है। और ये है भाई इसका एलईडी टेल लैम्प, जो कि भाई दूर से देखने में काफ़ी ज़्यादा शानदार लगता है। और रियर से देखने में कुछ ऐसा लुक आता है भाई इस कार का। नीचे के साइड में आपको भाई रिफ्लेक्टर दिए गए हैं और रियर साइड में भाई आपको टोटल 4 रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं। और यहाँ पे नंबर प्लेट इंस्टॉल करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। तो चलिए भाई इसके बूट को भी हम ओपन कर लेते हैं पहले। बूट को ओपन करने के लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन दी गई है, लेकिन भाई यहाँ पे आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह नहीं प्रोवाइड किया जाता है। और टेलगेट को बंद करने के लिए हैंडल भी दिया गया है। अगर इसके बूट साइज की बात करें तो भाई इसमें आपको 318 लीटर की बूट स्पेस प्रोवाइड की जाती है। बूट के अंदर आपको कोई भी बूट लैंप नहीं दी गई है, लेकिन अगर आप इंस्टॉल कराना चाहते हैं तो आप इंस्टॉल करा सकते हैं। और यहाँ पे आपको ये एक हुक दिया गया है।
अगर इसके स्पेयर व्हील्स की बात करें तो इसमें भाई आपको सेम ही साइज के स्पेयर व्हील्स प्रोवाइड किए जाते हैं 185 65 आर फिफ्टीन साइज के। ये तो हो गई इस कार के बूट की बात। अब चलते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ और साथ में मैं आपको इसके टेलगेट का थर्ड साउंड भी सुना देता हूँ। कुछ ऐसे दिखती है इस कार की साइड प्रोफाइल। काफ़ी हद तक इसकी साइड प्रोफाइल ओल्ड वाली बलेनो से मैच करती है। यहाँ पे दिया गया इसका फ्यूल लिड। इस कार के अंदर आपको 37 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है और यहाँ पे भाई ये रियर पैसेंजर के लिए थोड़ी सी विंडो एरिया दी गई है। लेफ्ट साइड के डोर पैनल में भी भाई आपको सब कुछ सेम ही प्रोवाइड किया जा रहा है जो आपको राइट साइड में प्रोवाइड किया जा रहा था, इसलिए भाई दोबारा से बताने का कोई भी मतलब नहीं निकलेगा। बढ़ते हैं इस कार के फ्रंट की तरफ। तो भाई कुछ इस तरह से दिखता है फ्रंट पैसेंजर साइड का डोर पैनल। हर डोर की तरह भाई यहाँ पे भी आपको फैब्रिक टच दिया गया है और ये है भाई इसका एसी वेंट जो कि मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ। और यहाँ पे भाई इसके सीट एडजस्टेबल करने के ऑप्शंस दिए गए हैं। और एक बार मैं आपको ड्राइवर साइड की भी सीट चेक करा देता हूँ कि वहाँ पे आपको हाइट एडजस्टेबल प्रोवाइड किया जा रहा है या फिर नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको हाइट एडजस्ट करने के लिए ऑप्शन नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है। ये तो हो गई भाई इसके इंटीरियर और एक्सटीरियर की बात। अब मैं आपको इसका इंजन भी चेक करा देता हूँ। इसका बोनट तो भाई पहले वाली बलेनो से ज़्यादा हैवी फील हो रहा है, इसलिए लग रहा है कि यहाँ पे मारुति ने काम किया है और इसकी बिल्ड क्वालिटी को इम्प्रूव किया है। अगर इसके इंजन की बात करें तो इसमें भाई आपको 1.2 लीटर का डुअल जेट इंजन प्रोवाइड किया जाता है, जो कि लगभग 89 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट कर देता है। मारुति वालों का तो भाई इंजन वैसे भी काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड होता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे भाई इंसुलेशन प्रॉपर तरीके से किया गया है। तो भाई ये थी Maruti Suzuki Baleno 2022 के डेल्टा वेरिएंट की वॉक राउंड वीडियो। अगर आपने इसके बेस वेरिएंट की वीडियो नहीं देखी है, यानी कि Sigma Variant की वीडियो नहीं देखी है, तो Description Box में मैं उसका लिंक छोड़ दूंगा, वहां पे आप क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। और इसके बाकी वेरिएंट्स की भी वीडियो आपको जल्दी ही अपने चैनल पे देखने को मिलने वाली है। तो भाई उसके लिए प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर भाई यहाँ तक आपने इस वीडियो को देखा है तो प्लीज़ भाई वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। फिर मिलते हैं और इसी मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।